भारत माता की जय। नमस्कार, आप सभी का मेरे इस चैनल में, एक स्वयंसेवक चैनल में स्वागत है। जैसे कि मैं पहले भी वीडियो में बताया हूँ कि मैं एक छोटा सा प्रयास कर रहा हूँ कि जो नेगेटिविटी संघ के बारे में, rss के बारे में फैलाया जाता है, उस नेगेटिविटी को कम करने के लिए और वो नेगेटिविटी ज़्यादा ना फैले उसको ध्यान में रखकर एक मैं छोटा सा प्रयास कर रहा हूँ। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके वीडियो को देखिए, इसमें अच्छे अच्छे कंटेंट डाले गए हैं, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। अब वह नत नतमस्तक थी। कार्यकर्ता की पत्नी तो अप्पा जी की बात मान ली, वह अपने घर लौट गई। श्री अप्पा जी का आश्वासन तो दे दिया, पर आयु कहाँ से दे देते। पर हृदय में एक अद्भुत प्रकार का विश्वास था कि यदि हमारा संघ कार्य ईश्वरीय कार्य है और हम लोग निष्ठापूर्ण रहे तो भगवान हमारी मदद जरूर करेंगे। इस विश्वास श्री अप्पा जी के हृदय में अगाध आस्तिकता और उसके जीवन भर का अतुल तपस्या, यानी ये संघ के कार्यकर्ता, संघ के प्रचारक जो तपस्या करते हैं, ये मन का विश्वास है। इसलिए इसी मन के विश्वास के कारण उन्होंने कहा कि हाँ, मैं तेरे पति को जब तक जेल में है तब तक मरने नहीं दूंगा, जेल में जब तक है। सभी बंदी स्वयंसेवकों को संदेश दिया गया कि वे अपने इस रुग्ण स्वयंसेवक बंधु के लिए भगवान से प्रार्थना करें जिससे उसे स्वस्थ की तथा आयु की प्राप्ति हो। सबने आराधना और प्रार्थना प्रारंभ कर दी। महामृत्युंजय जप और अन्य प्रकार के अनुष्ठान भी किए गए। श्री श्री अप्पा जी ने तो दिन रात बस यही प्रार्थना करते रहे, प्रभु मेरी बेटी का सुहाग आबाद रहे। भगवान की कृपा से उस कार्यकर्ता के हालत में सुधार हुई। जेल में जब तक रहा सुधार ही होता रहा, यानी जेल में जब तक रहा तब तक सुधार ही होता रहा। कुछ दिन बाद देश और समाज का चित्र बदला और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर से प्रशासनिक प्रतिबंध हटा दिया गया। सब स्वयंसेवक बंधु मुक्त कर दिए गए। स्वतंत्र आनंद छा गया। वह कार्यकर्ता भी प्रसन्नतापूर्वक अपने घर पर आ गया। घर पर एक मास तक उसने परिवार के बीच रहा। लगभग एक डेढ़ मास के बाद वह कार्यकर्ता का देहांत हो गया। तब श्री अप्पा जी उसके घर वालों को मिलने के लिए गए और उसने पत्नी का सांत्वना देने गए। उसकी पत्नी ने अप्पा जी से कहा, आपने तो अपना आश्वासन पूरा कर दिया, पर मैं अभागिन सुहाग को संभाल कर नहीं रख सके। श्री अप्पा जी कुछ देर तक उसकी पत्नी का भावनाओं को सहलाते रहे। यह एक प्रसंग है संघ के कार्यकर्ताओं का आस्था का किंचित आभास करा देने के लिए। संघ कार्य ईश्वरीय कार्य है, ऐसी आस्था संघ के कार्यकर्ताओं और स्वयंसेवकों को संक्रमित हुआ है।
परम पूजनीय श्री गुरु जी श्री माधव सदाशिव गोलवलकर। श्री गुरु जी का पूरा नाम है श्री माधव राव सदाशिव गोलवलकर। परम पूजनीय श्री गुरु जी के परम आस्तिक श्री <coughs> परम पूजनीय श्री गुरु जी के परम आस्तिक और आध्यात्मिक व्यक्तित्व से जब सब कार्यकर्ताओं श्री गुरु जी के भावनाओं के भावित थे, सब कार्यकर्ता श्री गुरु जी के भावनाओं से भावित थे, सभी श्री गुरु जी के भाव रश्मियों से प्रकाशित थे। बिंदु सिंधु का अंश है। जब बिंदु ही इतना गरिमामय, तब उस सिंधु का कितना महान, कितना विशाल होगा। इसमें बिंदु श्री अप्पा जी और सिंधु श्री गुरु जी को नोटेशन किया गया है, कितना विशाल होगा। अब ये सोच लीजिए, एक छोटा सा अप्पा जी के एग्जाम्पल से समझ लीजिए आप। आस्था से सिंधु श्री गुरु जी की गहराई का आकलन तो अनुमान से परे की बात है। श्री गुरु जी का मान्यता और के अनुसार प्रभु से भक्ति, देश सेवा और संघ कार्य में सर्वथा अभेद है। एक ही कार्य तो ये तीन संज्ञाएं हैं, यानी प्रभु भक्ति, भगवान के प्रार्थना, देश सेवा और संघ कार्य, ये तीनों एक ही उसका पर्यायवाची शब्द है। ये तीन शब्द है जो एक ही मतलब का, एक ही उसका मीनिंग है और यही है अपना संघ कार्य। ये गुरु जी का मानना था। उनका विश्वास था कि संघ कार्य के द्वारा देश की सेवा करते हुए हमारे द्वारा प्रभु की आराधना अर्चना हो रही है। इस आस्था के साकार स्वरूप थे श्री गुरु जी। यही कारण था कि समाज के बीच में रहते हुए उनका जीवन ऋषि सुलभ गरिमा से परिमंडित था। ऋषियों के जीवन की निष्ठा, तत्परता, त्याग और तपस्या उनके जीवन में मूर्तिमान थी। सबसे अधिक उल्लेखनीय बात यह है कि उनके जीवन में चरम अंतर्मुखता तथा आत्मधिक बहिर्मुखता का अद्भुत संगम है। बहिर्मुखता ऐसी कि संघ के एक एक स्वयंसेवक ही सत, एक एक स्वयंसेवक की सतत स्मृति बनी रहती थी। देश की एक एक घट, देश की एक एक घटनाओं पर दृष्टि गड़ी रहती थी। समाज की एक एक समस्याओं पर विचार सोचता रहता था और वे प्रति वे प्रगति के एक एक सोपान का निर्देश देते रहते थे। हिंदू समाज के वर्तमान दशा ने उसके हृदय बड़ा विशाल, हिंदू समाज के वर्तमान दशा उनके हृदय बड़ा विकल रहा था। ये समाज की स्थिति, हिंदू समाज की स्थिति जब उस समय कभी सभी हिंदू एक साथ एकत्रित होकर रहना नहीं चाहते थे, उस समय ये परिस्थिति थी। वो विकल परिस्थिति में फंसे हुए थे। समाज का नेतृत्व जिनके हाथ में था वे लोग तो अपने ही बंधु, फिर भी वे विदेशी मान्यताओं से ऐसे सम्मोहित हो कि उसे महर्षियों और राजर्षियों की वंशानुवंशा परंपरा को प्राप्त अपनी किसी गौरव गौरवास्पद राजकारी प्रणाली, समाज रचना, अर्थव्यवस्था, ऐतिहासिक गरिमा, शौर्य मथा और शौर्य गाथा, सांस्कृतिक निधि, राष्ट्र भावना थी ही नहीं। राष्ट्रीयता की सही धारणा से विरहित होने के कारण वह नेतृत्व समाज की को सही दिशा बोध करा सकने में संघर्ष था। उनकी भ्रा उनकी भ्रांत धारणाओं का ही को प्रणय था कि पद पद पर दृष्टि तुष्टिकरण, देश का विभाजन, समाज के विकट और पश्चिमी का अनुकरण, हिंदू समाज की एक पतनोन्मुखी स्थिति में गुरुजी गुरु shreeguruji अत्यधिक व्यथित रहा कर रहा करते थे। वे सदा सोचते रहते थे कि वह सुदिन कब होगा जब इस पवित्र मातृभूमि के पुत्र हिंदू समाज अपने पुरा पुरातन वैभव को पुनः प्राप्त करेगा। विभाजन और विखंडित भारत भूमि, विघटित और विनिद्र हिंदू, विभ्रमित और विमोहित राष्ट्र देश नेतृत्व, विगलित और विघातक राष्ट्रनीतियाँ और इसमें और इन सब के देश देख देख कर उनके मन में होने वाली तड़पन की सीमा नहीं थी। यानी ये स्थिति समाज की थी। समाज में कैसे पश्चिमी की तरफ पाश्चात्य सभ्यता की ओर बढ़ रहे थे और हम लोग उस समय हिंदुओं की क्या स्थिति थी, ये स्थिति देख करके shreeguruji बहुत चिंतित थे, व्याकुल थे और ये वो सोचते रहते कि कब ये परिस्थिति बदलेगी और कब ये स्थिति आएगी जब हमारा हिंदू समाज फिर से वापस उसी पुनर्स्थापन यानी जिसमें वो था, जिस गौरवशाली इतिहास जो हम लोग जानते हैं उस गौरवशाली सीमा तक पहुंच पाए। ये गुरु जी का मन में यही आता रहता था कि कैसे उनके ऊपर में सुधार हो और सीमा नहीं थी कि उनके उस प्रयत्नशीलता की भी। आज इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। आधा पारा हो गया है, आधा ये इंट्रोडक्शन का पार्ट है जो आधा हाफ हो गया है, हाफ अगले वीडियो में आपके लिए अवेलेबल करा देंगे। Thank you for watching. मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बोलिए कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। घर के सभी लोगों को बोल दीजिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो को ज़रूर देखिएगा। Thank you for watching.